नमस्कार, मैं हूं मनीषा झा, आप देख रहे हैं ABNN NEWS. केंद्र सरकार ने राज्यों की पुलिस और जिला अधिकारियों की मदद से राष्ट्रीय राजमार्गों को सुरक्षित बनाने के लिए नई व्यवस्था लागू करने का फैसला किया है। इसके तहत थानों में दर्ज पुलिस रिपोर्ट के आधार पर सर्वाधिक दुर्घटना स्थलों यानी कि ब्लैक स्पॉट को सड़क सुरक्षा उपाय के तहत लागू कर जल्द से जल्द ठीक किया जाएगा। साथ ही इससे पहले ऐसे ब्लैक स्पॉट पर सड़क यात्रियों को अलर्ट करने के लिए भी चेतावनी के बोर्ड लगाए जाएंगे। वहीं गैर इंजीनियरिंग से होने वाले सड़क हादसों को रोकने की जिम्मेदारी जिला अधिकारियों पर होगी। इसके चलते सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय ने 9 सितंबर को सभी राज्य सरकारों को नई व्यवस्था संबंधित पत्र जारी कर दिया है। इसमें जिक्र किया गया है कि राज्य पुलिस राष्ट्रीय राजमार्गों पर होने वाले सड़क हादसों का निरीक्षण कर खतरनाक दुर्घटना स्थल के रूप में पहचान करती है, जो कि बाद में ब्लैक स्पॉट बन सकते हैं, लेकिन उनको ब्लैक स्पॉट घोषित करने का अधिकार उनके पास नहीं है। बता दें कि इसमें तीन साल के सड़क हादसों के रिकॉर्ड के आधार पर केंद्रीय एजेंसियां ब्लैक स्पॉट घोषित करती है और इसके बाद सड़क सुरक्षा के उपाय लागू किए जाते हैं। ऐसे में अब नई व्यवस्था के अनुसार थानों की पुलिस रिपोर्ट के आधार पर संबंधित राष्ट्रीय राजमार्गों पर एडवांस में ब्लैक स्पॉट ठीक करने का काम शुरू कर दिया जाएगा। तो आइए आपको बताते हैं कि आखिरकार ये ब्लैक स्पॉट है क्या। किसी राष्ट्रीय राजमार्ग पर 500 मीटर के दायरे में तीन साल में पांच सड़क हादसों में गंभीर मृत्यु, घायल होने की घटना या हादसों में 10 मौत होने पर साइट को ब्लैक स्पॉट घोषित कर दिया जाता है। ऐसे में 3000 करोड़ की लागत से सात सौ नवासी से अधिक ब्लैक स्पॉट को दुरुस्त करने की प्रक्रिया चल रही है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ।